नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक छोटा सा वीडियो लेके आया हूं जो इंटरव्यू टाइम में most probably common interview questions होते हैं हर किसी भी कंपनी में। आप चाहे सर्विस बेस्ड कंपनी में जाएं, चाहे आप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में जाएं, सामने वाला टेक्निकल एचआर और एचआर रिक्रूटर आपसे फाइव मोस्ट इम्पोर्टेंट Questions हैं जो मोस्ट प्रोबेबली हर कंपनी में रिपीट होते हैं। आज मैं उन Questions के बारे में आपको बताऊंगा कि आपको जो क्वेश्चन पूछा जाए उसका स्पेसिफिक आंसर किस तरीके से देना है, उन सारी चीज़ों पे हम डिस्कशन करेंगे। मैं वन बाय वन आपको क्वेश्चन बताऊंगा और उसका आंसर भी बताऊंगा। आपको एकदम अच्छे तरीके से, सही तरीके से इसको रट लेना है। तो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। आपसे मोस्ट प्रोबेबली कंपनी में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे वो एचआर टाइम हो, चाहे वो टेक्निकल इंटरव्यू हो, उसके अंदर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, what is your strength, आपकी स्ट्रेंथ क्या है। तो आप मोस्ट प्रोबेबली स्टूडेंट उसका सही तरीके से जवाब नहीं दे पाते हैं। तो आपसे जब क्वेश्चन किया जाता है what is your strength, तो आपको स्मार्टली एक ही लाइन में आंसर देना है, I am a quick learner and a great team player. I am a quick learner and a great team player, that's it. दूसरा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है और जिसमें हर कोई स्टूडेंट फंस जाता है और जब पूछते हैं तो स्टूडेंट शक पका जाता है, वो क्वेश्चन है what is your weakness. Strength हर कोई बता देता है लेकिन वीकनेस नहीं बता पाते हैं, या फिर वीकनेस इस तरीके की बता देते हैं जिसमें इंटरव्यूअर फंसा देता है। वीकनेस इस तरीके की होनी चाहिए जिसके अंदर आप स्पेसिफिक आंसर दे सको जो इंटरव्यूअर को बिल्कुल परफेक्ट और सटीक लगी। तो आपसे क्वेश्चन करता है what is your weakness, then आपको एक स्पेसिफिक आंसर देना है, I concentrate on one thing at a time. क्या आंसर देना है? I concentrate on one thing at a time. मैं किसी भी एक ही चीज पे एक बार में फोकस कर पाता हूं। This is your weakness. इसके अंदर वो आइडेंटिफाई नहीं कर सकता कि कैंडिडेट स्टूडेंट ब्रिलियंट है, वो पर्टिकुलर किसी भी एक चीज पे फोकस कर रहा है। तो आपको जब भी वीकनेस के बारे में पूछे what is your weakness, तो आपको आंसर देना है I concentrate on one thing at a time.
नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड नंबर का जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर बार पूछा जाता है, how do you see yourself five year from now? How do you see yourself five year from now? आज के पाँच साल बाद में आप अपने आप को कहाँ स्टे करना चाहते हैं? दोस्तों, इसका एकदम अच्छा और सटीक आंसर होना चाहिए जो सामने वाले इंटरव्यूअर को लगे कि मेरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए कुछ अच्छा करने जा रहा है। दोस्तों, इसका आंसर होगा I see myself in a senior position. I see myself in a senior position managing important portfolio of this company, of this company. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर क्वेश्चन आपसे पूछा, पूछा जाता है how do you see yourself five year from now, तो आपको आंसर देना है I see myself in a senior position managing important portfolio of this company, of this company. आपको सिर्फ स्पेसिफिक यही आंसर देना है, रट लेना है। और दोस्तों, एक बहुत ही अच्छा और हर किसी कंपनी में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, why should we hire you, why should we hire you, हम आपको ही क्यों रिक्रूट करें। दोस्तों, इसके लिए भी आपको बहुत ही अच्छा और स्मार्टली आंसर देना है कि सामने वाले को लगे कि आपकी ही ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करेगा और बहुत अच्छा लॉन्ग टाइम पे काम करेगा। तो इसका एक स्पेसिफिक आंसर होगा why should we hire you. अगर सामने वाला क्वेश्चन करता है तो उसका आंसर होगा if you hire me then it is a generate platform, generate platform and a great platform to showcase my skills and I ensure to complete stipend and stupid time in this company. दोस्तों, नेक्स्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो है reason behind leaving your last job. आपने पिछली जॉब क्यों छोड़ी, उसके पीछे क्या रीजन है, ये हमेशा पूछा जाता है। सीनियर लेवल पोजीशन पे ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, तो इसका भी एक स्पेसिफिक आंसर होना चाहिए। अगर सामने वाला फिर से क्वेश्चन करता है reason behind leaving your last job, तो हमें आंसर देना है in order to enhance my skills set, I am looking a better opportunity. In order to enhance my skill set, I am looking a better opportunity. ये आपको आंसर देना देना है। दोस्तों, मोस्ट प्रोबेबली स्टूडेंट्स के साथ में दिक्कत क्या होती है, उनको हर आंसर पता होता है, लेकिन इंटरव्यू टाइम पे वो एक अच्छे से एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, अच्छे से फेस नहीं कर पाते हैं। दोस्तों, जब भी आप इंटरव्यू में बैठते हो, सामने इंटरव्यूअर है तो उसके सामने आई कॉन्टेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। आई कॉन्टेक्ट आपका कॉन्फिडेंस दर्शाता है कि आप कितने कॉन्फिडेंट हो। मोस्ट प्रोबेबली स्टूडेंट के साथ में क्या होता है, जब सामने वाला क्वेश्चन करता है वो इधर उधर ऐसे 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 देखने लग जाते हैं। दोस्तों, इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल डाउन दिखता है, सामने वाले को पता चल जाता है कि आप में इस क्वेश्चन के प्रति कॉन्फिडेंस नहीं है। दोस्तों, कभी भी आपको जितना क्वेश्चन आता है आपको उतना ही आंसर देना है, रुक जाना है। अगर आपको सही से नहीं पता चला क्वेश्चन तो आप बोल दीजिए सॉरी सर पार्डन। नेक्स्ट, अगर नहीं आता है तो भी आप उसको धीरे से बोल दीजिए सॉरी सर प्लीज नेक्स्ट। दोस्तों, इसी के साथ में आप लोग मेरे साथ बने रहिए। मेरे YouTube channel easy engineering concept को आप सब्सक्राइब कीजिए और मैं आप लोगों के लिए इसी इंटरव्यू सीरीज में और बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेके आऊँगा। तब तक आप लोग मेरे साथ बने रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। नमस्कार।